मैंने आपको बताया था कि आप Paytm की KYC जो है एजेंट के थ्रू कैसे कर सकते हैं, यानी कि एजेंट के द्वारा मैंने आपको paytm kyc करने का पूरा प्रोसेस आपको बताया था एक वीडियो में। जब आप अपना Paytm बैंक अकाउंट ओपन करते हैं, यानी कि सेविंग अकाउंट ओपन करते हैं, तो उसमें आपको KYC करनी होती है, या तो वीडियो कॉल के माध्यम से या आपको किसी एजेंट के माध्यम से, जो Paytm का एजेंट होता है, यानी कि Paytm जो BC होता है उसके माध्यम से आपको KYC करनी होती है। जिस तरीके से अदर बैंक के सेविंग अकाउंट होते हैं तो उसी तरीके से Paytm बैंक में भी एक सेविंग अकाउंट ओपन होता है। उसमें भी आप इन सभी फैसिलिटीज़ का जो है बेनिफिट ले सकते हैं, जैसे बैंक स्टेटमेंट निकालना, कैश विड्रॉल, ट्रांसफ़र वगैरह करना, तो ये सभी बेनिफिट आप ले सकते हैं। अब KYC करने के बाद आपको देखिए आपके एड्रेस पर एक इस तरीके से लेटर भेज दिया जाता है Paytm के द्वारा। तो इसको आप वेरीफाई करते हैं, यानी कि अपने एड्रेस को वेरीफाई करते हैं। आपके एड्रेस को वेरीफाई करने के लिए ये लेटर आपके घर पर भेजा जाता है। इसको आप चार स्टेप में फॉलो करेंगे, तो वो चार स्टेप कौन कौन से हैं, उसको कैसे फॉलो करना, जो एड्रेस अपडेट है उसको आप कैसे अपडेट करेंगे इस लेटर के माध्यम से, उसका प्रोसेस आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये लेटर है जो हमें भेजा गया है Paytm पेमेंट्स बैंक की तरफ से हमारे एड्रेस को वेरीफाई करने के लिए। अब हम इसको स्कैन करेंगे और अपने एड्रेस को वेरीफाई करेंगे। उसके बाद हमारे Paytm पेमेंट्स बैंक में हमारा एड्रेस भी वेरीफाई हो जाएगा और अपडेट हो जाएगा और हमारा जो सेविंग अकाउंट है वो प्रॉपर जो है तरीके से चालू हो जाएगा और उसकी सभी सर्विस का हम लाभ उठा सकते हैं। तो किस तरीके से इसको करें, देखिए सबसे पहले हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो ये है वो letter, address verification for KYC update. अब यहाँ पर देखिए आपको चार स्टेप दिए गए हैं। Scan QR code, Paytm app पर QR code को स्कैन करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे। उसके बाद प्रोसीड टू वेरीफाई, यानी कि सत्यापित करने के लिए प्रोसीड बटन को दबाएं। उसके बाद कंफर्म एड्रेस, एड्रेस को कंफर्म करेंगे और एड्रेस अपडेट सक्सेसफुली, आपका पता सफलतापूर्वक अपडेट कर दिया गया है। तो ये चार स्टेप में हम इसको कंप्लीट करेंगे अपने एड्रेस की जो KYC है उसको। तो हम ओपन करेंगे Paytm पेमेंट्स बैंक, यानी कि अपने Paytm Paytm को हम ओपन करेंगे। यहाँ पर Paytm हमने ओपन कर लिया है अपना, और यहाँ पर इस तरीके से देखिए स्कैन एंड पे, यहाँ पर हम देख सकते हैं QR code को स्कैन करने के लिए ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर Paytm पेमेंट बैंक है हमारा, इसको हम बाद में ओपन करेंगे। पहले हम इस लेटर को, जो लेटर है हमारे पास में, इसको हम स्कैन कर लेंगे इस QR code को। अब देखिए, अब यहाँ पर देखिए स्कैनर ओपन हो चुका है। अब हम इस QR code को स्कैन करेंगे। ये जो हमारे यहाँ स्कैन कोड दिया गया है, यहाँ पर देखिए your address is update successfully. तो जैसे हमने ये QR code update किया, कुछ सेकंड के लिए हमने इस QR code पर जो है अपना ये कैमरा लगाया था Paytm का QR code जो है स्कैनर ओपन करके, तो हमारा एड्रेस जो है सक्सेसफुली अपडेट हो चुका है। अब यहाँ पर बैक टू होम पर हम क्लिक करेंगे और इस वाले को हमें ओपन करना है स्कैन एंड पे, और उसके बाद में इस QR code को हमें स्कैन कर लेना है। उसके बाद ऑटोमेटिक यहाँ पर देखिए ये एड्रेस को आपके सक्सेसफुली अपडेट कर देगा। ये जो ये प्रोसेस आपको दिखाए गए हैं ये आपको करने पड़ेंगे। अगर ये आपको दिखाता है तो आप इसी तरीके से करेंगे जितना जैसा आपको लेटर में दिखाया गया है, नहीं तो हो सकता है कि डायरेक्ट ही आपके एड्रेस को ये वेरीफाई कर दे, जैसे हमारे इसमें कर दिया गया है। इसने ये तीन ऑप्शन हमें नहीं दिखाए गए, इसने ऑटोमेटिक ही एड्रेस को वेरीफाई कर दिया है।
तो इस तरीके से अपनी Paytm KYC के बाद अपना एड्रेस अपडेट करेंगे। और Paytm KYC कैसे करनी है इसके लिए हमने वीडियो बनाया हुआ है, आप जा कर के वीडियो को देख सकते हैं। लिंक आपको मिल जाएगा एक कार्ड पर भी और डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। तो एड्रेस वेरीफाई होने के बाद अब हम देखिए अपने बैंक अकाउंट को ओपन करेंगे Paytm payment bank पर क्लिक करके। तो यहाँ पर आपको अपना पासकोड डालना है, पासकोड हम डाल देंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे Paytm पेमेंट्स बैंक ओपन हो चुका है। यहाँ पर हमारा टोटल अवेलेबल बैलेंस बैलेंस ये है, सेविंग अकाउंट बैलेंस ये है हमारा, और Paytm वॉलेट बैलेंस हमारा जीरो है। फिक्स्ड डिपॉजिट का ऑप्शन यहाँ पर आ चुका है। और यहाँ पर देखिए बहुत सारी सर्विस दी गई हैं। ऑल बैंक सर्विस पर क्लिक करके आप यहाँ पर जो भी सर्विस है इसकी वो देख सकते हैं। रिक्वेस्ट स्टेटमेंट पर क्लिक करके स्टेटमेंट के लिए आप जो है क्लिक करके देख सकते हैं। और share account number and IFSC detail, यहाँ पर क्लिक करके आप किसी को अपने IFSC code और अपना जो है अकाउंट नंबर शेयर कर सकते हैं किसी।